प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1775 ईस्वी से सत्रह ईस्वी तक। सत्रह ईस्वी में माधवराव की मृत्यु के साथ ही मराठों में पेशवा पद के लिए आंतरिक संघर्ष आरंभ हो गया। माधवराव की मृत्यु के बाद उसका भाई नारायण राव पेशवा बना, परंतु उसके चाचा रघुनाथ राव ने 1773 ईस्वी में उसकी हत्या करा दिया और पेशवा पद पर दावा किया, किंतु मराठा सरदारों ने उसके दावे को खारिज कर दिया। नारायण राव की मृत्यु के बाद जन्मे उसके पुत्र माधवराव नारायण राव को नाना फड़नवीस ने पेशवा स्वीकार किया और उसकी सहायता के लिए एक प्रतिशासन परिषद की नियुक्ति की। रघुनाथ राव ने भागकर अंग्रेजों की बंबई सरकार से सहायता मांगी, जिसने अंग्रेजों को हस्तक्षेप का अवसर दिया। रघुनाथ राव के साथ अंग्रेजों ने 1775 ईस्वी में सूरत की संधि पर हस्ताक्षर किए। संधि के तहत अंग्रेजों ने रघुनाथ राव को पेशवा बनाने का वायदा किया। इसके बदले रघुनाथ राव ने अंग्रेजों को सिलहट एवं बसीन के द्वीप तथा सूरत क्षेत्र के कुल राजस्व का आधा हिस्सा देने का आश्वासन दिया। अंग्रेजों ने कर्नल किटिंग के नेतृत्व में एक सेना मराठों के विरुद्ध भेजी। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध प्रारंभ हो गया। युद्ध सात वर्षों तक चलता रहा, किंतु कोई परिणाम न निकल सका। अंततः वारेन हेस्टिंग्स, जो कि गवर्नर जनरल था, मराठों से संधि के लिए कर्नल अप्टन को पूना में मराठा दरबार में भेजा। कर्नल अप्टन ने पूना दरबार में अंग्रेजों के साथ शांति स्थापना के लिए संधि का प्रस्ताव रखा। मराठों तथा अंग्रेजों के मध्य 1 मार्च 1776 ईस्वी को पुरंदर की संधि हुई। उस संधि के द्वारा सूरत संधि को अमान्य किया गया। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने सूरत की संधि को मान्य किया तथा पुरंदर की संधि रद्द कर दी गई, जिस कारण युद्ध चलता रहा। 17 मई सत्रह ईस्वी को सालवाई की संधि के द्वारा युद्ध समाप्त हुआ। दोनों पक्षों ने एक दूसरे के विजित क्षेत्र लौटा दिए। माधवराव नारायण राव को पेशवा स्वीकार कर लिया गया।